राहु-ketu का अशुभ प्रभाव कैसे पहचाने कि व्यक्ति के ऊपर राहु-ketu का बुरा असर है? व्यक्ति अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करता है। आप ताकतवर पोजीशन में पहुंच गए और अपनी शक्तियों का दुरुपयोग कर रहे हैं, आपकी संगति गलत हो रही है, गलत लोगों के साथ आपकी दोस्ती यारी मित्रता है, तो इसका मतलब राहु-ketu का बुरा असर आपके ऊपर पड़ना शुरू हो गया है। व्यक्ति के अंदर आपराधिक प्रवृत्तियां होती हैं, व्यक्ति के अंदर क्रिमिनल टेंडेंसी होती है अगर राहु-ketu का बुरा प्रभाव होता है तो। व्यक्ति के अंदर भय की वृत्ति होती है, व्यक्ति को डरने की आदत होती है और व्यक्ति को कल्पना की समस्याएं होती हैं, ऐसा देखा गया है। राहु-ketu का बुरा प्रभाव हो तो व्यक्ति बहुत ज्यादा उलझा हुआ होता है, निर्णय लेने में मुश्किल आती है, कपट करता है, दोहरा चरित्र रखता है। ये राहु-ketu का अशुभ प्रभाव है। अब ये जानते हैं कि मान लिया कि राहु-ketu का बुरा असर, दुष्प्रभाव हमारी जिंदगी पर पड़ रहा है, तो नाग पंचमी पर राहु-ketu के अशुभ प्रभाव को कैसे दूर किया जाए? अगर राहु और ketu खाने पीने की आदत बिगाड़ रहे हों तो नाग पंचमी पर तुलसी का पौधा लगाएं और उसकी उपासना करें। राहु-ketu की वजह से आप उल्टी सीधी चीजें खाते हों, झूठ बोलते हों, आपका पाचन तंत्र खराब हो, तो ऐसी दशा में घर पर तुलसी का पौधा लगाएं और उसकी उपासना जरूर करें। अगर राहु-ketu की वजह से बुरी आदत पड़ गई हो तो नाग पंचमी पर एक मिट्टी का सांप बना करके नदी में प्रवाहित करें या पीपल के पेड़ के नीचे ले जाकर के रख आएं। राहु-ketu की वजह से अगर जीवन में बार-बार उतार चढ़ाव हो रहा है तो नाग पंचमी के दिन सात तरह के अनाज या सात तरह की दाल ये आप किसी निर्धन व्यक्ति को दान कर दीजिएगा तो राहु-ketu का प्रभाव समाप्त हो जाएगा। अगर आपको भय की वृत्ति हो, छोटी-छोटी बातों पर आपको डर लगता हो या आप कल्पना करते हो कि आपको ये प्रॉब्लम ना हो जाए, वो प्रॉब्लम ना हो जाए, कल्पना की समस्या हो, तो नाग पंचमी के दिन नीम की लकड़ी पर नीम की लकड़ी जला करके एक सौ आठ बार पीली सरसों उसमें डालिए और प्रार्थना करिए कि आपकी जो भय की वृत्ति है वो समाप्त हो जाए।
rahu-ketu से संबंधित कोई भी समस्या हो, नाग पंचमी के दिन नीले कपड़े में सफेद चंदन का टुकड़ा बांध करके अपने गले में धारण करना चाहिए। अगर आपको rahu-ketu की वजह से कोई भी समस्या आ रही है तो एक नीला कपड़ा ले लें, उसमें सफेद चंदन की छोटी सी लकड़ी रख लें, उसको ताबीज की तरह बना लें और उसको अपने पास रखें या अपने गले में धारण करें। rahu-ketu का जो दुष्प्रभाव है वो निश्चित रूप से समाप्त होगा।